आज का जो हमारा टॉपिक है वो भाग छह राज्य से संबंधित है और भाग छह में हमने इससे पहले राज्यपाल के बारे में हमने जानकारी ली, उसके बारे में पढ़ा, कहाँ से कैसे प्रश्न आते हैं, किन किन बिंदुओं पे मुख्य प्रश्न बनते हैं, सभी बिंदुओं पे हमने चर्चा कर ली है। अब जो हमारा जो टॉपिक है उस टॉपिक का नाम है राज्य विधानमंडल। राज्य विधान मंडल। राज्य विधानमंडल का मतलब यह है कि वह जो राज्य के लिए कानूनों का निर्माण करती है। क्या है इसका कार्य? राज्य के लिए कानूनों का निर्माण कौन करता है? राज्य का विधानमंडल राज्य के लिए कानूनों का निर्माण करता है। अब बात यह है कि किस भाग में है और किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक है। तो भाग छह में, भाग छह अनुच्छेद 168 से 212 तक इसके बारे में हमें जानकारी मिलती है। तो यहाँ पर दो बिंदु आपके समझने के लिए हैं कि भाग छह राज्य के विधान मंडल से संबंधित है, यानी राज्य से संबंधित है, और उसी में अध्याय आता है राज्य के विधानमंडल का। अनुच्छेद 168 से लेकर अनुच्छेद 212 तक राज्य के विधानमंडल के बारे में जानकारी मिलती है। अब यहां पर प्रश्न यह है कि राज्य विधानमंडल होता कैसे है? तो यहां पर हम आपको बताएंगे राज्य विधानमंडल। अनुच्छेद 168 कहता है किसी राज्य का जो राज्य विधानमंडल होगा वह उस राज्य के राज्यपाल और सदन से मिलकर बनेगा। अब यहां पर सदन के मामले में अंतर है। अंतर क्या है? कुछ राज्यों में क्या है, एक सदनीय व्यवस्था है कुछ राज्यों में द्विसदन है, मतलब दो सदन है। जहां पर एक सदन है वह है विधानसभा, और जहां पर दो सदन है उसमें से एक है विधानसभा और दूसरा जो सदन है वह है विधान परिषद। क्या है? विधान परिषद। तो बात समझ में आई? बात समझ में आई कि दो सदन है, एक है विधानसभा और एक है विधान परिषद। तो आर्टिकल 68 कहता है कि राज्य का विधान मंडल उस राज्य के राज्यपाल और जिन राज्यों में द्विसदनीय व्यवस्था है वहां पर विधानसभा और विधान परिषद, परंतु जहां पर एक सदनीय व्यवस्था है वहां विधानसभा से मिलकर बनेगा। तो इतनी बात समझ में आई? बोलिए, इतनी बात समझ में आई कि विधानमंडल कैसे होगा? विधानमंडल आर्टिकल 168 के अनुसार होगा, जिसमें कहा गया है कि विधानमंडल उस राज्य के राज्यपाल और एक सदनीय व्यवस्था जहां है वहां विधानसभा से मिलकर बनेगा, परंतु जहां पर द्विसदनीय व्यवस्था है वहां पर दोनों सदन यानी विधानसभा और विधान परिषद का संयुक्त रूप होगा। बात समझ में आ रही है? इतनी बात क्लियर हुई? चलिए अब आर्टिकल 169 पे आते हैं, फिर हम दोनों सदनों की बात करेंगे। तो आर्टिकल 169 एक बात कहता है, कहता है कि विधान परिषद का गठन और उसका समापन करने का अधिकार, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। क्या है? अनुच्छेद 169, अनुच्छेद 169 क्या कहता है? ध्यान से देखिए क्या कहता है। विधान, जो दूसरा सदन हम आपको बता रहे थे अभी, विधान परिषद का गठन या समापन। विधान परिषद एक सदन है और वो उच्च सदन है, परंतु इसका समापन होता है, कभी विघटन नहीं होता है। तो ये सभी राज्यों में नहीं है, जिन राज्यों में विद्यमान है उन राज्यों में इसका समापन भी हो सकता है या किसी राज्य में इसे लाया भी जा सकता है। तो बात यह है कि आर्टिकल 169 कहता है विधान परिषद का गठन और उसका समापन। तो ये शक्ति किसके पास है, ये अधिकार किसके पास है? ये अधिकार है संसद के पास। किसके पास? संसद के पास ये अधिकार है कि वह किसी राज्य के विधान परिषद का समापन कर सकती है या उस राज्य के विधान परिषद का गठन कर सकती है। देखिए, परंतु ऐसा नहीं होता है। ऐसा इसलिए नहीं होता है, किसी राज्य की विधान परिषद का समापन या फिर उसके गठन के लिए उस राज्य की विधानसभा अपने कुल सदस्य संख्या के बहुमत से या उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से ऐसा प्रस्ताव पारित कर देती है, तब संसद क्या करती है? तब संसद विधान परिषद का गठन और क्या करती है? समापन करती है। कैसे? राज्य विधानसभा राज्य विधानसभा सदस्य संख्या के बहुमत एवं उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर दे। जब कोई इस राज्य की विधानसभा अपने सदस्य संख्या के बहुमत से या उप एवं उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से ऐसा संकल्प पारित कर देती है कि वह अपने राज्य में विधान परिषद चाहती है या नहीं चाहती है, तो संसद को यह अधिकार मिल जाता है। तब तब संसद क्या करती है, उस राज्य की विधानसभा को समाप्त, विधान परिषद को समाप्त या उसका गठन कर सकती है। बात समझ में आ रही है? तो अगर प्रश्न आता है कि विधान परिषद के समापन या उसके गठन की शक्ति किसमें है, तो संसद के पास है। कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 169 है। इतनी बात क्लियर हुई? यहां तक किसी प्रकार की समस्या बताइए, यहां तक किसी प्रकार की समस्या? चलिए अब जल्दी से हम आगे बढ़ते हैं। अब हमारा जो टॉपिक है वो है विधानसभा। टॉपिक का नाम है विधानसभा। देखो विधानसभा होती क्या है?
विधानसभा। विधानसभा है क्या और किस आर्टिकल में है? तो विधानसभा भैया निम्न सदन है। क्या है? यह एक निम्न सदन है। क्या है? निम्न सदन है, निम्न सदन। और राज्य की जनता का प्रतिनिधित्व करती है कहाँ? विधानमंडल में। इतनी बात समझ में आई? कहाँ? विधानमंडल में। मेरी बात समझ में आ रही है? मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक। अब देखिए, सवाल यह है कि आर्टिकल 168 कहता है प्रत्येक राज्य में एक विधानसभा होगी। तो राज्य हमारे पास दो तरह के हैं बच्चा, एक है तो जो राज्य कहे जाते हैं, एक है संघ शासित राज्य। क्या है? संघ शासित राज्य, जिन्हें हम यूटी कहते हैं। अब देखिए, प्रत्येक राज्य में विधानसभा है। क्या सभी राज्यों में क्या है? विधानसभा है, सभी राज्यों में है विधानसभा। लेकिन सभी केंद्र शासित राज्यों में विधानसभा नहीं है। ये तीन राज्यों में केवल है, एक तो दिल्ली, पुदुचेरी और जम्मू कश्मीर। इन तीन संघ शासित राज्यों में क्या है, इनके पास अपनी विधानसभाएं मौजूद हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? तो विधानसभा राज्य विधानमंडल का निम्न सदन है। यह राज्य विधानमंडल में राज्य की जनता का प्रतिनिधित्व करती है। आगे क्या है कि सभी राज्यों में विधानसभाएं तो हैं, लेकिन सभी संघ शासित राज्यों में विधानसभाएं मौजूद नहीं है। केवल तीन संघ शासित राज्य ऐसे हैं, एक दिल्ली, पुदुचेरी और जम्मू कश्मीर, जहां पर विधान परिसभाएं मौजूद हैं। तो इतनी बात क्लियर हुई आपको? इतनी बात समझ में आई? आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए। चलिए अब देखते हैं संरचना। विधान रचना, विधानसभा की संरचना। देखिए, संरचना की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर एक बात जानिए, विधानसभा राज्य के जनता का प्रतिनिधित्व करती है, यानी ये जनता सीधे तौर पर इसके सदस्यों को निर्वाचित करेगी प्रत्यक्ष रूप से। अब यहाँ पर तीन तरह की चीजें हैं। देखिए, संरचना में बात करते हैं सदस्यों की संख्या, तो दो चीजें पड़े यहाँ पर है, एक तो अधिकतम और एक है न्यूनतम। अधिकतम कितनी हो सकती है, न्यूनतम कितनी हो सकती है, परंतु यहाँ पर एक तीसरी चीज आपको देखने को मिलेगी अपवाद के रूप में। अपवाद के रूप में मतलब ना तो वो अधिकतम में आती है ना तो वो न्यूनतम में आती है। तो अधिकतम कितनी होनी चाहिए, न्यूनतम कितनी होनी चाहिए? राज्य विधानसभा की अधिकतम संख्या कितनी होनी चाहिए? फाइव डबल जीरो यानी पाँच सौ होनी चाहिए। कितनी? पाँच सौ होनी चाहिए। और न्यूनतम कितनी होनी चाहिए? साठ होनी चाहिए। तो बात समझ में आई। आर्टिकल अनुच्छेद 170, अनुच्छेद 170 में इसकी संरचना के बारे में बताया गया है कि किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या 500 हो सकती है और न्यूनतम 60 हो सकती है, परंतु, परंतु चार ऐसे राज्य हमारे पास हैं जिनकी विधान सभाएँ जो हैं वो न्यूनतम से कम हैं, न्यूनतम से कम है, यानी उनमें सीटें 60 नहीं है, 60 से कम है। कौन-कौन से? सिक्किम, मिजोरम, गोवा, पुदुचेरी। कौन-कौन से हैं? सिक्किम, मिजोरम, गोवा, पुदुचेरी। ये चार राज्य ऐसे हैं जो अपवाद है। क्यों अपवाद हैं? क्योंकि 60 से कम संख्या है इनकी, 60 से कम संख्या है। 30, 32, 40, 30, 32, 40, 30, 32, 40। देखिए 30, बत्तीस, चालीस चालीस, ये इनकी सीटों की संख्या है। तीस, बत्तीस, चालीस चालीस। अब सबसे छोटी विधानसभा किसकी हुई? पुदुचेरी की। तो सबसे बड़ी विधानसभा किसकी होगी? यूपी की। कितनी, कितने सदस्य हैं यूपी में? कितने? 403। बात समझ में आई? ये इसकी संरचना है, ये इसकी संरचना, विधानसभा की संरचना आर्टिकल 170 के अनुसार प्रत्येक राज्य की विधानसभा अधिकतम 500, न्यूनतम 60 होनी चाहिए, परंतु कुछ राज्यों में सिक्किम, मिजोरम, गोवा और पुदुचेरी अपवाद हैं जिनमें सीटों की संख्या 60 से कम है। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? यहां तक क्लियर? कोई समस्या यहां तक? अब एक चीज और समझ लीजिए। देखिए, विधानसभा में, विधानसभा इसमें क्या है? सदस्य हैं बच्चा। जो ये सदस्य हैं ये निर्वाचित होंगे, निर्वाचित होंगे कहां से? प्रत्यक्ष रूप से राज्यों से, राज्यों के प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र से। कहने का मतलब इतना है कि जो राज्य विधानसभा के सदस्य होंगे वो सभी सदस्य राज्य के जो निर्वाचन क्षेत्र होंगे उन क्षेत्रों से क्या होंगे, वो निर्वाचित करे जाएंगे। कैसा निर्वाचन होगा? उनका निर्वाचन प्रत्यक्ष रूप से होगा, वहां की जनता के द्वारा होगा। एकदम क्लियर है? कोई डाउट यहां तक किसी भी प्रकार का, किसी भी प्रकार की समस्या यहां तक? चलिए अब बच्चा हम इन सदस्यों की योग्यता की बात कर लेते हैं। ये जो सदस्य, इनकी योग्यता क्या होनी चाहिए विधानसभा के सदस्य के लिए? क्या योग्यता होनी चाहिए? सबसे पहली योग्यता जो है वो है भारत का नागरिक, भारत का नागरिक होना चाहिए, भारत का नागरिक। और दूसरी सबसे बड़ी योग्यता क्या है? उम्र से, आयु से संबंधित है। क्या 25 वर्ष की आयु को पूर्ण कर चुका हो, 25 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, ये योग्यता है। और तीसरी बात यह है कि संसद जो भी योग्यता बनाती है उस योग्यता को वो फुलफिल करता हो। इतनी बात समझ में आई? बोलिए, इतनी बात समझ में आई? आगे बढ़ा जाए, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कार्यकाल देख लो। कार्यकाल, कार्यकाल बच्चा विधानसभा का होता है पांच वर्ष का। कार्यकाल है पांच वर्ष का, परंतु पांच वर्ष से पूर्व भी यह विघटित हो जाती है। परंतु राज्यपाल पांच वर्ष से पूर्व भी विघटित कर सकता है, विघटित कर सकता है। बात समझ में आई? पांच वर्ष से पूर्व भी राज्यपाल क्या कर सकता है? इसका विघटन कर सकता है। तो इसका कार्यकाल कितना है? पांच वर्ष का है। अब देखिए, विधानसभा है तो इसके अधिकारी होंगे, पदाधिकारी दो तरह के, दो पदाधिकारी इसके होते हैं, एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष। विधान सभा के पदाधिकारी दो पदाधिकारी हैं, एक है अध्यक्ष और दूसरा है उपाध्यक्ष। दोनों जो हैं वो विधानसभा के सदस्य अपने में से, अपने में से निर्वाचित करते हैं, निर्वाचित करते हैं, अपने में से क्या करते हैं? निर्वाचित करते हैं। दोनों में सदस्य, दोनों जो हैं उपाध्यक्ष और अध्यक्ष अपने में से, यानी जो विधानसभा के सदस्य हैं वो अपने में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष का क्या करते हैं? निर्वाचन कर लेते हैं। अब देखिए, अध्यक्ष अपना त्याग पत्र देता है किसे? उपाध्यक्ष को। और उपाध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे देता है? अध्यक्ष को। इस प्रकार से इनका पद जो है वो समाप्त हो सकता है। लेकिन और एक तरीका है, तरीका ये है कि अगर विधानसभा अगर विधानसभा क्या करती है, बहुमत से, साधारण बहुमत से, साधारण बहुमत से अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को हटा सकती है पद से। बात समझ में आ रही है कि राज्य विधानसभा के सदस्य अगर साधारण बहुमत से ऐसा प्रस्ताव पारित कर दें कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को उनके पद से हटाया जाना है और ऐसा प्रस्ताव अगर पास हो जाता है तो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष अपने पदों से हटा दिए जाते हैं। मेरी बात समझ में आ रही है एकदम क्लियर? यहां तक किसी को कोई डाउट? अब अध्यक्ष की शक्तियों के बारे में जान लो थोड़ा सा। अध्यक्ष की शक्ति, किस अध्यक्ष की शक्ति? विधानसभा के। क्या है पहली शक्ति? क्या है? विधानसभा का संचालन करना। दूसरा क्या है? प्रस्ताव पर मतदान पर मतदान कराना कराना और परिणाम घोषित करना और परिणाम घोषित करना। अगला देखिए क्या है, निर्णायक मत देना। अगला क्या है? धन विधेयक को प्रमाणित करना। आदि। आगे धन विधेयक को प्रमाणित करना, राज्यपाल और उनके बीच में एक ब्रिज का कार्य करता आदि, उसके बहुत से कार्य हैं। दल बदल कानून के आधार पे अयोग्यता का प्रश्न अगर उठता है तो उस पर निर्णय लेना, ये सभी कार्य किसके हैं? ये सभी शक्तियां राज्य विधानसभा के अध्यक्ष के पास हैं। तो ये थी राज्य की विधानसभा। अब अगला सदन क्या है? अगला सदन जो है वो है विधान परिषद। अगला सदन जो है वो है विधान परिषद। और विधान परिषद पर अभी हम चर्चा कर चुके हैं कि विधान परिषद आर्टिकल 169 के अनुसार विधान परिषद क्या होती है। आर्टिकल 169 के अनुसार विधान परिषद क्या होती है उसके बारे में हम जानते हैं। चलिए, विधान परिषद, सबसे पहले तो यह उच्च सदन है, उच्च सदन, इसका कभी विघटन नहीं होता। और राज्य विधान परिषद केवल उन्हीं राज्यों में पाई जाती है जिन राज्यों में <clears throat> ये विद्यमान है। टोटल आंध्र प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब, कर्नाटक और पश्चिम बंगाल, इन राज्यों में ये विद्यमान है। अब आर्टिकल 171 में इसकी संरचना के बारे में बताया गया। आर्टिकल 171 में इसकी संरचना के बारे में बताया गया है, तो इस पे हम देखते हैं। अनुच्छेद 171 कहता है कि किसी राज्य की विधान परिषद उस राज्य की विधानसभा का एक बटे तीन से अधिक नहीं हो सकती। क्या? विधान परिषद राज्य विधानसभा के सदस्य संख्या का सदस्य संख्या के एक बटे तीन यानी एक तिहाई से एक तिहाई से अधिक नहीं होगी, एक तिहाई से अधिक नहीं होगी। बात समझ में आई कि राज्य विधान परिषद की जो संरचना है उस राज्य की विधानसभा के सदस्य संख्या का एक बटे तीन से अधिक नहीं हो सकती। ये इसकी संरचना है। आर्टिकल 171 इस बात को क्लियर कहता है कि अगर आपके राज्य में विधान परिषद मौजूद है तो वह निश्चित तौर पर आपकी विधान सभा के सदस्यों का एक बटे तीन से कम या उसके बराबर होगी, उससे अधिक नहीं हो सकती। इतनी बात समझ में आई? इतनी बात समझ में आई? अब देखते हैं निर्वाचन। विधान परिषद का निर्वाचन। तो इसका निर्वाचन कैसा होता है? अप्रत्यक्ष होता है। कैसा होता है? अप्रत्यक्ष होता है। अप्रत्यक्ष का मतलब यह होता है समानुपातिक प्रतिनिधित्व और एकल संक्रमणीय विधि द्वारा। समानुपातिक प्रतिनिधित्व और एकल संक्रमणीय विधि द्वारा इसके सदस्यों का निर्वाचन किया जाता है। तो इसमें क्या-क्या होता है? देखिए, एक बटे तीन प्लस एक बटे तीन प्लस एक बटे बारह प्लस एक बटे बारह प्लस एक बटे छह। देखिए ध्यान से देखिए, एक बटा तीन प्लस एक बटा तीन प्लस एक बटा बारह प्लस एक बटे बारह प्लस एक बटे छह, ये लोग इसके निर्वाचित सदस्य हैं। सबसे पहले देखिए, एक बटे छह जो है वो मनोनीत है। मनोनीत है किसके द्वारा? राज्यपाल द्वारा। राज्यपाल द्वारा क्या है? मनोनीत हैं। कितने? एक बटे छह सदस्य राज्यपाल के द्वारा क्या है? मनोनीत है। अब एक बटे तीन सदस्य कहाँ से हैं? एक बटे तीन सदस्य राज्य विधानसभा के निर्वाचक मंडल द्वारा चुने जाते हैं। विधानसभा के सदस्यों द्वारा निर्वाचित, यानी विधान परिषद के जो एक बटे तीन सदस्य हैं वो उस राज्य की विधान सभा के सदस्यों द्वारा निर्वाचित होंगे। फिर एक बटे तीन जो है वो पंचायत नगर पालिका देखिए, स्थानीय शासन में पंचायत और नगर पालिका है, पंचायत नगर पालिका के सदस्यों द्वारा जिला पंचायत, इन क्या मतलब सीधी सी बात है, के सदस्यों द्वारा निर्वाचित। बात समझ में आई? फिर एक बटे बारह जो है, देखिए एक बटे बारह जो है वे माध्यमिक और उच्च शिक्षण में तीन वर्ष का शिक्षण कार्य करने वाले सब लोग वे उससे शिक्षकों के द्वारा चुने जाते हैं। क्या? माध्यमिक और उच्च शिक्षण संस्थानों में के शिक्षकों द्वारा। और ऐसे शिक्षक जिन्होंने तीन वर्ष का अपना कार्यकाल पूर्ण कर लिया हो, वो शिक्षक क्या करते हैं, उनका निर्वाचन करते हैं। अब देखिए, अब आता है एक बट्टे बारह, ये ये जो है वो विश्वविद्यालय में कम से कम तीन वर्ष पूर्व उसका वह छात्र रह चुका हो, स्नातकों द्वारा चुने जाते हैं। किसके द्वारा? स्नातकों द्वारा। ऐसे स्नातक जो तीन वर्ष पूर्व किसी विद्या विश्वविद्यालय के छात्र रहे हों, वे मिलकर एक बटे बारह सदस्यों को चुनते हैं। तो एक बटे तीन राज्य के विधानमंडल विधानसभा सदस्यों द्वारा, एक बटे तीन स्थानीय शासन के सदस्यों द्वारा, एक बटे बारह माध्यमिक और उच्च शिक्षण संस्थानों के शिक्षकों द्वारा, एक बटे बारह स्नातकों द्वारा जो विश्वविद्यालय के स्नातक हैं उनके द्वारा, और एक बटे छह राज्यपाल के द्वारा मनोनीत होते हैं। <clears throat> इतनी बात समझ में आ रही है? इनका निर्वाचन कैसा होता है? अप्रत्यक्ष। कैसा अप्रत्यक्ष का मतलब है? समानुपातिक प्रतिनिधित्व द्वारा, एकल संक्रमणीय रीति के द्वारा। मेरी बात समझ में आ रही है? <clears throat> आगे बढ़ा जाए। अब देखिए, अब बच्चा इनकी योग्यता की बात कर लेते हैं। इन सदस्यों की योग्यता, योग्यता भारत का नागरिक होना चाहिए, होना चाहिए, ठीक, भारत का नागरिक होना चाहिए। और दूसरी योग्यता 30 वर्ष की आयु को पूर्ण कर चुका हो, 30 वर्ष की आयु को पूर्ण कर चुका हूँ। ठीक, मेरी बात समझ में आई? अब कार्यकाल की बात कर लेते हैं। कार्यकाल, कार्यकाल होता है छह वर्ष का। राज्य विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल होता है छह वर्ष का होता है और प्रत्येक दो वर्ष पर एक बटे तीन सदस्य दो वर्ष बाद क्या करते हैं? अवकाश ग्रहण करते हैं, यानी रिटायर हो जाते हैं, अवकाश प्राप्त करते हैं। ठीक, बात समझ में आई? यानी जो सदस्य हैं उनका कार्यकाल छह वर्ष का है और प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर एक बटे तीन सदस्य अवकाश प्राप्त करते हैं। तो ये थी संरचना, निर्वाचन और उनका कार्यकाल। अब अंतिम इसका बिंदु बचा है, इसके जो पदाधिकारी हैं, दो पदाधिकारी होते हैं विधान परिषद के पदाधिकारी। पदाधिकारी बेटा दो पदाधिकारी होते हैं, एक होता है सभापति और एक होता है उप सभापति, और दोनों ही विधान परिषद के सदस्यों द्वारा अपने में से निर्वाचित होते हैं। ठीक, दोनों सदस्य, जो दोनों पदाधिकारी हैं, सभापति और उपसभापति, वो राज्य विधान परिषद के सदस्यों द्वारा अपने में से ही चुने जाते हैं। अब बात यह है कि इनका कार्यकाल भी छह वर्ष का होता है, इन्हें पद से हटाना है तो वही प्रक्रिया कि विधान परिषद साधारण बहुमत से ऐसा संकल्प पारित कर दे और सभापति और उपसभापति को अपने पद से हटना पड़ता है। तो राज्य विधान मंडल यही समाप्त होता है। मिलते हैं अगले क्लास में नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।